नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल study 4win में। मेरी ओर से सभी को एक प्यार भरा नमस्कार। आपकी maths की सीरीज़ में पहले मैंने आपको महत्तम समापवर्तक यानी मासा और उसके बाद आपको लघुत्तम समापवर्तक यानी लासा के प्रश्न बताए, जो आपके यूपी tet 2018 का जो नया पैटर्न चेंज हुआ है उसके अंतर्गत आपका लासा तथा मासा का जो टॉपिक रखा गया है उसमें आपके ये क्वेश्चंस बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आज भी आपकी ये जो वीडियो ये आपकी लासा तथा मासा के मिश्रित प्रश्नों की है, ठीक है, यानी कुछ और ये प्रश्न है और जो ये प्रश्न मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ ये बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। तो ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को लास्ट तक बहुत ही अच्छे ध्यान से देखिए और कोई भी डाउट होने पर आप अपने डाउट अपनी क्वेरी को तुरंत ही क्लियर कर लीजिए, ठीक है। तो बिना कोई देर किए शुरू करते हैं आज की अपनी ये वीडियो जो है मासा एवं लासा के मिश्रित प्रश्न, ठीक है। इस प्रकार के प्रश्नों को हल करने से पहले कुछ पॉइंट हम जान लेंगे कि हम किस किस सूत्रों का या किस किस कॉन्सेप्ट का हम यूज़ करेंगे इस तरह के प्रश्नों को हल करने में। पहला आपका जो पॉइंट है वो है कि दो संख्याओं का गुणनफल बराबर दोनों संख्याओं का मासा गुणा दोनों संख्याओं का लासा। यानी कुछ प्रश्न ऐसे दिए जाते हैं जिसमें दिया जाता है कि दो संख्याओं का गुणनफल आपको दिया है और मासा दिया है तो लासा ज्ञात करिए, या दो संख्याओं का गुणनफल दिया है लासा दिया है तो मासा ज्ञात करिए। तो इस प्रकार के प्रश्नों को आप ये सूत्र लगा के हल करेंगे कि दो संख्याओं का गुणनफल बराबर दोनों संख्याओं का महत्तम समापवर्तक इंटू दोनों संख्याओं का लघुत्तम समापवर्तक। दूसरा आपका पॉइंट है कि कुछ अगर आपको प्रश्न में भिन्न में दी गई हैं चीज़ें और उनका आपको लासा तथा मासा ज्ञात करना है तो आप कैसे करेंगे। तो अगर मासा ज्ञात करना है आपको भिन्नों का, तो भिन्नों का मासा आपका होगा अंशों का मासा बटे हरों का लासा, यानी अंशों का महत्तम समापवर्तक बटे हरों का लघुत्तम समापवर्तक। और अगर आपको भिन्नों का लासा ज्ञात करना है तो वो होगा अंशों का लघुत्तम समापवर्तक बटे हरों का महत्तम समापवर्तक। तो इस प्रकार आप भिन्नों का मासा और भिन्नों का लासा ज्ञात कर सकते हैं। और इस प्रकार के प्रश्न बहुत ही आते हैं जो मैं आपको चौथे पॉइंट में बताने जा रहा हूँ कि यदि दो संख्याओं का अनुपात x अनुपात y हो, यानी दो संख्या अनुपात में दी गई हो, x अनुपात y, ए अनुपात b, b अनुपात c, किसी भी अनुपात में, तो अगर संख्या x और y के अनुपात में है और उनका मासा n है, ये दिया गया है, तो पहली संख्या आपकी होगी एन एक्स और दूसरी संख्या होगी एन वाई, यानी कि आपकी संख्याएं क्रमशः होंगी एन एक्स तथा एन वाई। अनुपात और मासा आपको प्रश्न में दिया रहेगा, ठीक। अब कैसे प्रश्न होते हैं, कैसे इन सूत्रों का प्रयोग करके हल करना है, तो हम एक एक एग्जाम्पल्स की बात कर लेते हैं जिससे आपको सारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा, ठीक। तो पहला आपका क्वेश्चन है कि दो संख्याओं का गुणनफल पंद्रह सौ दिया है और दोनों संख्याओं का आपको मासा यानी महत्तम समापवर्तक दिया है दस, तो आपको लासा ज्ञात करना है दोनों संख्याओं का। तो सूत्र मैंने अभी आपको बताया कि दोनों संख्याओं का गुणनफल बराबर मासा इंटू लासा। तो गुणनफल आपको दिया है पंद्रह सौ, मासा आपको दिया है दस, आपको लासा ज्ञात करना है। तो लासा आप कैसे ज्ञात करेंगे? लासा बराबर पंद्रह सौ बटे दस यानी कि डेढ़ सौ, ठीक। या अगर लासा दिया होता मासा ज्ञात करना तो भी आप कर लेते कि दोनों संख्याओं का गुणनफल बटे लासा, तो आपका क्या आ जाता, महत्तम समापवर्तक। ये जो क्वेश्चन नंबर टू है, इस तरीके के प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत पूछे जाते हैं परीक्षा में, तो बहुत ध्यान से इनको देखिएगा। बहुत ही ईजी होते हैं लेकिन कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता है तो उस वजह से क्वेश्चंस क्या होते हैं, गलत हो जाते हैं। दिया है दो संख्याओं का गुणनफल सात एक छः आठ है यानी इकहत्तर सौ अड़सठ है, जबकि उनका मासा सोलह है, ठीक है। इस प्रकार के प्रश्नों में हमेशा आपको मासा दिया रहेगा। तो ऐसी संख्याओं के कितने जोड़े संभव हैं, यानी जोड़ों की संख्या पूछ रहा है कि कैसे इतने जोड़े बन सकते हैं कि जिनका गुणनफल इकहत्तर सौ अड़सठ हो और मासा क्या हो, सोलह। तो मैंने आपको आगे बताया था सूत्रों में कि अगर आपको मासा दिया गया है तो संख्याएँ क्या हो जाएंगी आपकी, संख्याएं आपकी सिंपली हो जाएंगी उस मासा के गुणनफल में। अगर आप गुणा कर देंगे मासा से तो आपको वो संख्याएं प्राप्त हो जाएंगी, ठीक है। तो आपको यहाँ पे मासा दिया है सोलह, तो आपकी संख्याएं हो जाएंगी सोलह ए तथा सोलह बी। इसका मतलब है कि संख्याएं आपके ए तथा बी के एक रेशियो में है, ठीक है। यहाँ पे गुणनफल भी आपको दे सकता है, योगफल भी देख स-, दे सकता है, या क्या दे सकता है, अंतर दे सकता है, या भागफल, कुछ भी दे सकता है। तो हमने संख्याएं मान ली सिक्सटीन या सिक्सटीन बी, यानी मासा से गुणा करके हमें संख्या प्राप्त हो गई। अब प्रश्नानुसार दिया है कि दोनों संख्याओं का गुणनफल इकहत्तर सौ अड़सठ है, तो आपने सोलह ए इंटू सोलह बी इकहत्तर सौ अड़सठ, तो ए इंटू बी क्या है, इकहत्तर सौ अड़सठ बटे सोलह गुणा सोलह। जब आपने इसको सॉल्व किया तो आपको मिला ए गुणा बी अट्ठाईस, ठीक। अब आपको पहले ऐसे जोड़े ज्ञात करने हैं जिनका गुणनफल अट्ठाईस हो, क्योंकि यहाँ पे क्या बोला है, गुणनफल, यहाँ पे आपको गुणनफल प्राप्त हुआ है। तो ऐसे आपको जोड़े निकालने हैं कि कुल ऐसे कितने जोड़े होंगे जिनका गुणनफल क्या हो, अट्ठाईस हो। तो आपने देखा कि ऐसी संख्या जिनका गुणनफल अट्ठाईस है उनके जोड़े ये बन रहे हैं, एक अट्ठाईस, दो चौदह, सात और चार। अब इनमें से परस्पर आपको अभाज्य जोड़े अलग करने हैं, ठीक है। तो अभाज्य जोड़े आपके होंगे एक अट्ठाईस तथा चार सात, यानी एक जोड़ा एक अट्ठाईस का और एक आपका जोड़ा चार सात का। तो आपका अभीष्ट जोड़ों की संख्या आ गई दो। तो कभी कभी पूछता है अभीष्ट जोड़ों की संख्या या कौन कौन से वो अभाज्य जोड़े होंगे, तो दो जोड़े यानी संख्या कितनी हो गई दो। गुणनफल, भागफल, अंतर कुछ भी आपको दे सकता है।
ये आपका भिन्नों का प्रश्न है जिसमें आपको भिन्नों का लासा तथा मासा ज्ञात करना है। इसका आपको लासा और इस भिन्न का आपको मासा ज्ञात करना है। तो सिंपल जो आपको सूत्र बताए थे उसी का प्रयोग करना है कि तीन बटे सात, दो बटे पाँच और पाँच बटे चौदह का आपको मासा, तो अंशों का मासा बटे हरों का लासा। तो अंश का आपने महत्तम समापवर्तक निकाला तो एक आया और हरों का लासा निकाला तो सत्तर आया, तो आपका मासा क्या आ गया एक बटे सत्तर। दो बटे नौ, तीन बटे चौदह और सात बटे बीस का आपको लासा ज्ञात करना है, तो आपने किया अंशों का लासा बटे हरों का मासा, तो लासा आया आपका अंशों का बयालीस, हरों का मासा एक, तो बयालीस बटे एक, यानी कि आपका लासा आ गया बयालीस। दो संख्याओं का योग आपको दिया गया है पाँच सौ बीस, दोनों संख्याओं में आपका अनुपात है ग्यारह अनुपात पंद्रह, तो आपको छोटी वाली संख्या ज्ञात करनी है, ठीक है। तो सूत्र में मैंने आपको बताया था कि अगर दो संख्याओं का अनुपात आपको पता हो और मासा पता हो तो संख्याएं क्रमशः क्या होती हैं, उसके मासा से गुणनफल से प्राप्त हो जाती है। इस प्रश्न में हमें मासा नहीं दिया गया तो हम मान लेंगे कि दोनों संख्याओं का महत्तम समापवर्तक क्या है, एन है। तो दोनों संख्याएं आपकी हो जाएंगी ग्यारह एन तथा पंद्रह एन, क्योंकि मासा में गुणा करने से आपको संख्याएं प्राप्त हो जाएंगी। तो ग्यारह और पंद्रह का आपका अनुपात है, तो ग्यारह एन और पंद्रह एन आपकी संख्याएं हो जाएंगी। अब प्रश्न में दिया है कि योग 520 है, यानी दोनों संख्याओं का योग क्या 520, तो ग्यारह एन प्लस पंद्रह एन यानी छब्बीस एन बराबर 520, तो एन बराबर क्या 520 बटे छब्बीस यानी कि 20, यानी कि आपको महत्तम समापवर्तक आपने एन माना था वो आपको ज्ञात हो गया है 20। तो अब संख्याएं आप सिंपली ज्ञात कर सकते हैं ग्यारह एन और पंद्रह एन। तो छोटी संख्या आपसे पूछी तो छोटी संख्या मतलब क्या ग्यारह एन, तो ग्यारह इंटू बीस यानी कि दो सौ बीस। तो छोटी संख्या दो सौ बीस दोनों संख्याएं पूछता तो दूसरे में आप गुणा कर देते पंद्रह इंटू बीस तो आपका आ जाता तीन सौ। तो ये थी दोस्तों आपकी लासा तथा मासा से संबंधित जो मिश्रित प्रश्न आते हैं उनकी वीडियो। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, लाइक करेंगे तो हमें पता चलेगा कि हाँ आपको हमारा काम पसंद आ रहा है, हमें मोटिवेशन मिलेगा। और जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें, घंटी के निशान को दबा दें, जिससे वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। टाइमिंग याद रखिए, शाम को साढ़े सात बजे लाइव क्लास होती है, रात में साढ़े नौ बजे आपको टारगेट टेस्ट सीरीज़ और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स की वीडियोस मिलती है, और सुबह दस बजे आपको maths, इंग्लिश और मैम की वीडियोस जो हैं आपके संस्कृत और हिंदी के प्रश्नों पे, और सभी वीडियोस आपको जो आपका S C E R T pattern यानी परिषदीय पुस्तकों से जो आपका एग्ज़ाम होना है उसी पे बेस्ड हैं, तो वीडियोस को बिल्कुल भी मिस मत करिए। स्क्रीन पर आप जो ये नंबर देख रहे हैं nine four nine six three six nine three five six, इस पर कॉल करके या व्हाट्सएप मैसेज करके आप हमारे स्पेशल ग्रुप से जुड़ सकते हैं, जिसके लिए केवल आपको दो सौ रुपीज़ पे करने हैं।
वन टाइम फ़ीस है, इसके बाद आपको कोई भी अदर पेमेंट नहीं करना है। तो बिना कोई देर किए हुए इस नंबर पे कांटेक्ट करिए। स्पेशल ग्रुप से जुड़कर हमारी स्पेशल नोट्स और स्पेशल पीडीएफ प्राप्त करिए और अपनी यूपी tet और सी tet की तैयारी को एकदम मजबूत करिए। तो सही चुनिए और अभी चुनिए। तो आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। कल फिर मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ जो आपका maths का ही होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा वो भी। तो बिल्कुल भी वीडियोस को मिस मत करिए, वीडियोस को रेगुलरली देखते रहिए और कोई भी डाउट होने पर डाउट को क्लियर कीजिए। तो सभी को ऑल द बेस्ट, अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए, नमस्कार।